तो एसीसी का चार्ट का स्ट्रक्चर मैं देख रहा हूँ तो काफ़ी पिटाई हुई है। रिजल्ट्स के पहले ही स्टॉक के अंदर पिटाई होने लगी थी और रिजल्ट्स अच्छा नहीं आया था और रिजल्ट्स के बाद पिटाई और भी कंटिन्यू हो रही है ये स्टॉक के अंदर। थोड़ी बड़ी टाइम फ्रेम का एक बार चार्ट का स्ट्रक्चर देख लेते हैं और देखते हैं कि किस तरह का यहाँ पर चार्ट का स्ट्रक्चर बना हुआ है। तो आप लोग देखोगे तो दो हज़ार दो हज़ार सत्रह के आसपास का जो रेट था, जो भाव था, वही रेट के ऊपर 2023 में भी ये स्टॉक हमें मिल रहा है। तो लास्ट पाँच छः सालों का आप लोग देखोगे तो कोई भी रिटर्न जनरेट करके नहीं दिखाए हैं ये स्टॉक ने। और मंथली टाइम फ्रेम के ऊपर भी स्टॉक थोड़ा वीक देखने को मिल रहा है। दो हज़ार रुपये के ऊपर निकलने का चांसेस थोड़े कम है क्योंकि वो लेवल के आसपास आएगा तो भी हमें एक सेलिंग देखने को मिलेगा। बट जिस तरह का, का चार्ट का स्ट्रक्चर मुझे देखने को मिल रहा है 1750 बहुत ही इम्पोर्टेंट लेवल है और वो वहाँ से बाउंस आना ही आना चाहिए, ऐसा क्लियरली यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो ये स्टॉक के लिए भी मैं आपको बाय ऑन डिप्स करने की एडवाइस दे रहा हूँ। अगेन मैं आपको थ्री स्लॉट्स के अंदर ये स्टॉक को भी सिस्टमेटिक तरीके से मैं आपको बाय करने का रिकमेंडेशंस दे रहा हूँ। थर्टी परसेंट क्वान्टिटी आपको बाय करना है one thousand eight hundred and thirty six जो करंट मार्केट प्राइस है, यहाँ पर ही आपको बाइंग करना है। अगर यहाँ से डाउनफॉल अगर देखने को मिलता है तो one thousand seven hundred and ninety के आसपास 1790 के आसपास अनदर 30 परसेंट क्वान्टिटी आप लोग बाय कर लो और फिर फाइनली 40 परसेंट क्वान्टिटी आपको बाय करना है समवेयर अराउंड 1750 से लेके 1730 के बीच में। और फिर आपको एक क्लोजिंग बेसिस के ऊपर एक स्टॉप लॉस यहाँ पर मेंटेन करना है, वो है 1700 का। So ACC every decline is a buying opportunity, but जैसे ही हायर लेवल्स 2000 रुपीज़ के आसपास आएंगे आपको हल्का सा सेलिंग भी देखने को मिलेगा और बड़ा रिवर्सल, बड़ा मूव, बड़ा चार्ट्स के ऊपर ट्रेंड रिवर्सल, वो सब कब पॉसिबल है Only and only about two thousand rupees. ठीक है, सो वो बहुत ही बड़ा कंफर्मेशन वाला लेवल है और वहाँ पर ट्रेंड रिवर्सल वाला वो लेवल है, तो वो लेवल्स ज़रूर से आप लोग नोट करके रखिएगा। और वहाँ पर अगर लोअर लेवल पे अभी बाय कर रहे हो तो वहाँ पर थोड़ा प्रॉफिट बुक भी करना हो आपको उस टाइम पे, तो आप ज़रूर से प्रॉफिट बुक भी कर सकते हो। जिस तरह से बताया है एसीसी के अंदर ऐसा ही कोई प्राइस एक्शन होने वाला है, होने के बाद मैं ज़रूर से आपको ग्रुप में अपडेट करूँगा, बट ऐसा ही कोई प्राइस एक्शन होगा आप लोग देख लीजिएगा। और जिसको भी काम करना है आप लोग स्टॉप लॉस के साथ काम करके ज़रूर से देखिएगा। जिस तरह से मैं बताता हूँ डिफरेंट लेवल्स के ऊपर आपको अलोकेशन भी बताता हूँ, वो अलोकेशन इसीलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि रिस्क रिवर्ड रेशियो वहाँ पर मेंटेन होता है। हम लोअर लेवल पे ज़्यादा क्वांटिटी बाय करते हैं तो हमारा रिस्क कम हो जाता है। समझ रहे हो मेरी बात, क्लियर है? तो जिस तरह से बताया है उस तरह से आप लोग ज़रूर से काम कीजिएगा, फ़ायदा आपको ज़रूर से होगा।